रतवारिस अलिसा करते हैं ति राम और रब एक चीज़ है लेकिन ये बहुत ही टेड़ी खीर है इसको समझना दुश्वार है इसके बारे में बहुत गौर करने की जरूरत है बहुत अंदुरूनी बात है आशिक हर चीज़ में मासूप का जल्वा देखता है आशिक जो होता है इसको हर जगा अपना माशूप की नजर आता है आशिक जो होता है उसका काम रोना है रोना वो गरिया करना ही उसका काम है आशिक को लाजिम है कि सर कट जाए मगर शिकायत ना करे क्यों कि कातिल भी गयर नहीं होता है गातिल यो होता है वो घहिर ठोड़ी नहीं आसिक चाहिए कि माश मुर्दे बेक्तियार होता है उसी तरह आसिक एक सायत भी अगर माशू की याद से गाफिल रहेगा तो वो सायत उसके लिए बमनजला मौत के है उन्हें खफलत नहीं होनी चाहिए गाफिल नहीं होनी चाहिए माशूग की आता हो या जफा आशिक के लिए राज है मने अपने माभूब के तरफ से जो कुछ भी आवे चाहे वो खुसी आवे या गम आवे उसको बरदास करना है आशिक ना तारीफ से खुस होता है ना मलामत और गाली गलोज से रंजीदा होता मने एक सच्चे मौमिन और सच्चे आशिक जो होते है वो उसकी तारीफ भी अगर कीजिए तो वो तारीफ से बहुत कुछ नहीं होता है और अगर आप उसको गाली भी देते रहिए तो बहुत ज़्यादा गमगीन भी नहीं होगा एक हाल में रखते है आशिक जब सब को छोड़ता है तब यार से मिलता है यार से जब आशिक मिलता है ना तो वो सब को छोड़ के मिलता है रहता तो सब के साथ ही है एक जमाना ऐसा होता है कि आशिके हिज्र की शिकायत करता है ना वसल की तलब करता है एक ऐसा जमाना आता है कि ना उसको जुदाई का शिकायत रहती है या नहीं मुलकात कर तलब रहता है जो है सो छीख है इश्क में कोई गैर भी नहीं और बजज़ चैकऑ पिर भी बष्बुए को कने विए was जुआ को सरुषिसे सरुकार करता है कि और अचिक क strigers करता है तरा कर मासूं इसकायद भी करता है और मासुख मुस्कुराता रहता है। जिनका इश्ग कामिल है उनका शौक जोश, हयात और मिमात, वसाल उफराक में यकसा रहता है। ना उसके लिए तरक्य है ना उसके लिए तनजूर है बलो कि वो नफ़ा नुकसान से मनज़दा होता है। जो आशिक कामिल होता है। नफ़ा नुकसान से पाक हो जाता है। नफ़ा है तो भी चीक है, नुकसान है तो भी चीक है। बनीकुल ऐसा हो जाता है। बड़ा ही अजीव हो जाता है। इससा वलियों के सिपत है। आशिक से मुराद वही कहा गया। अगर आप गुलंदी पर जाना चाहते हैं तो महबत के जरिये से बुलंदी पर जा सकती मनसूर की बेतावी ने मनसूर को दार पर चड़ा दिया मनसूर को जो दार पर चड़ाया गया खांसी को लटकाया गया वो उसकी बेतावी ही थी परिश्टों को महबत बहुत ही जजबी मिली है जिनको मुखबत सची है साधिक है वो खामोस रहते हैं मुखबत भी एक खुडा का राज है रज़ंज पहुंचे तो सब्र करो रहत पहुंचे तो सुक्र करो क्यों कि सब खुदा की जानिव से हैं असबाब दुनिया का बहाना है वारिस प्या काते हैं कि अगर तकलीफ महुचे तो सब करो राहत मिले शुकर करो क्यों कि तकलीफ और राहत जो भी आती है सब उसी के तरब से आती है बिना उसके मर्जी से नहीं आती है एक बुजग थे उनको को आदमी पत्थर मारता था तो को नहीं देखते थे जो पत्तर मारता था उसको नहीं देखते थे उपर देखते थे काते थे कि बहुत अच्छा कर रहा है उपर देखते थे बहुत अच्छा कर रहा है